आप अपको बताएंगे कि कम सोने से क्या क्या बिमारियां हो सकती है जो कि बहुत ही कतरनाव हो सकती है क्या आप भी उन लोगों में से हैं जिने अक्सर जुकाम की शिकायद रहती है मौसम बदलने ता अपमान फोड़ा कम होने या फिर धूल मिटी में आपके जुकाम को रिष्टा तो दी यह तो जब देखो आपको घेरे रहता है अगर ऐसा है तो आपको नीन के घंटों को काउंट करना चाहिए जोकि विज्ञान को का कहना है कि जो लोग जरूरत से भी कम घंटे सोते हैं उन्हें कॉमेंट कोल्ड या जुकाम की शिकायद अधिक रहती है आजकल की अती व्यस्त होच्चु की जीवन शेली में लोग सुबह जल्दी उठने का अलाम तो लगा देते हैं लेकिन उन्हें सोना कब है इसका निर्धारन नहीं हो पाता है जिसकी वज़े से वे अपने जहातर समय सर्फ काम में ही बिता ज़ते हैं और नियुनतम नीन के घंटे भी पूरी नहीं कर पाते हैं हाल यह प्रकासित एक न्यूज में ऐसा है था कि जो लोग छे घंटे से कम की नीन्द लेते हैं वे बहुत जल्दी जुकाम की चपेट में आ जाते हैं करीब 164 महिलाओं और पूर्सों को केंदर में रखकर इस अध्यन में कर्व एक सथा तक उनका परिक्षिन किया गया इस अध्यन के बाद सोथ करता हूं ने पाया कि वे लोग जो देन में 5 या केवल 4.5 गंटे की नीन्द लेते हैं उन्हें जल्दी जुकाम ने अपनी चपेट में ले लिया है माक्तर 16 परतिसत लोग ऐसे थे जिनको 6 गंटी की नीन के बाद भी जुकाम लगके आओ लेकिन 49 में 39 परसंट लोग उसी शेडी में थे जिनों नीन के लिए ज़रूरी नियुंतम घंटे भी पूरी नहीं की इस सोट के मुख जो अध्यन करता थे एरिक फ्रेटर उनका कहना है कि जब नीन को परियापते घंटे पूरी नहीं कर पाते तो हमारे शरीर को रोग के परति रोदक जो छमता है वो बुरी तरह से प्रभावित होती है और हमारे शरीर में अलग अलग तरह से इसका असर पड़ता है कहीं न कहीं इसे व्यक्ति का स्वास्त रिस्क पर चला जाता है वहीं अगर हम उप्यप्त घंटों की नीन पूरी कर लेते हैं तो यह हमारी युमिनिटी पावर को एक मजबूर गेर परदान करता है अब सवाल यह उठता है कि जब मीन इतनी जरूरी है तो हम क्यों अपनी जहिद के साथ खिरवार करते हैं क्याद हम समझते हैं कि कोई जान दूश कर ऐसा नहीं करता है काम की अधित्ता और प्रफिशनल मजबूरियां हमें ऐसा करने के लिए मजबूर करती है तो क्यों ना जिस तरह हम सुबब उठने का अराम सेट करते हैं किसी भी हालत में सुब उठने का प्रत्न करते हैं तो सूने के लिए हमें एक अलाम सेट करें और हर हालत में उस समय सूने के लिए कमिटेट हुचाएं